What's up everyone, welcome back to the channel. तो हम लोगों ने rectification of errors शुरू किया था और उसमें कल हम लोगों ने कुछ बेसिक क्वेश्चंस करे थे और मैंने आपके बेसिक स्ट्रॉन्ग बनाने की पूरी कोशिश करी थी। आज हम rectification of errors को एक नेक्स्ट लेवल पे लेके चलेंगे, कुछ और अच्छी ट्रांजैक्शंस करेंगे और कुछ ऐसी ट्रांजैक्शंस करेंगे जो हमें पूरे नंबर दिलवा देंगी। तो आइए आज के नए कॉन्सेप्ट को समझते हैं और रेक्टिफिकेशन को आगे लेके चलते हैं। चलिए लेट्स बिगिन। तो चलो यार समझना शुरू करते हैं। आज जो आपको हेडिंग डालना है वो सबसे पहले डालना है सिंगल साइडेड एरर्स। जो सबसे पहले हेडिंग डलेगा वो डलेगा single sided error. Sir single sided error का क्या मतलब होता है? सिंगल साइडेड एरर का मतलब होता है बेटा कि एक तरफ गलती है, एक साइड में गलती है, यानी या तो डेबिट में गलती है या क्रेडिट में गलती है, कुछ इस तरीके से लिखा हुआ है। तो there is a single sided error, दोनों साइड गलती नहीं है, एक साइड गलती है। तो सर हम पहचानेंगे कैसे? तो इनको पहचानने के लिए बेटा आपको समझने हैं तीन इंपॉर्टेंट शब्द जो आपको दिखाई देंगे। तीन इंपॉर्टेंट शब्द कौन से हैं? तीन इंपॉर्टेंट शब्द हैं, सबसे पहले तो डेबिटेड, दूसरा क्रेडिटेड और तीसरा है पोस्टेड। तो एक है डेबिटेड, एक है क्रेडिटेड, एक है पोस्टेड। अगर आपको ये तीन वर्ड्स एंट्री में दिखाई दें तो समझ जाना कि हमारे पास जो एरर है वो सिंगल साइड का है, एक तरफ गलती है, दोनों तरफ गलती नहीं है। जैसे सर क्या एग्जांपल हो सकता है, जैसे ये लिखा है number one, salary paid to Ram, salary paid to Ram was wrongly debited to Ram's personal account. हम देखो क्या लिखा हुआ है कि जो सैलरी है आपने पे करी है राम को, वो गलती से डेबिट हो गई है राम के पर्सनल अकाउंट को। अब देखो डेबिट वर्ड मिल गया ना, डेबिट वर्ड देखते ही समझ जाओ कि सिर्फ एक साइड में गलती है, दोनों साइड में गलती नहीं है। इट मींस जब आप इसकी रेक्टिफाइंग एंट्री करोगे तो आप क्या करते हो, सबसे पहले करेक्ट एंट्री करते हो। करेक्ट एंट्री क्या है, सैलरी पेड टू राम, यहां तक salary paid to Ram entry बनती है salary debit, salary debit to cash account. ये हो गया हमारे पास, सपोज एक हजार रुपए की सैलरी है या दस हजार रुपए की सैलरी है, ten thousand, ten thousand, salary paid to Ram, amount मिल गया हमारे पास, salary debit to cash ten thousand, ten thousand. It was wrongly debited to Ram का पर्सनल अकाउंट, हमने गलती से राम को डेबिट कर दिया। इसका मतलब हमने क्या करा है, ये बिल्कुल ठीक है, ये बिल्कुल ठीक है, गलती सिर्फ कहां पे हुई है, डेबिट साइड में। हमने करा है राम डेबिट, दस हजार, क्रेडिट में वही हुआ है टू कैश। ये ठीक है, इसकी जरूरत ही नहीं है, तो ये तो हटा दो ना यार। जब ये ठीक है तो इसकी क्या टेंशन है, यही तो सिंगल साइड एरर की पहचान है। Debited credited posted word use हुआ होगा, तो इसको करेक्ट कैसे करेंगे? राम गलत डेबिट हुआ हुआ है, क्रेडिट कर दो, तो ये तो हो जाएगा टू राम। फिर ये आपने रेक्टिफाई करा रिवर्स करके, ये as it is. Salary debit कर दो, सैलरी डेबिट हो गया दस हजार दस हजार, <clears throat> तो एंट्री बन जाएगी सैलरी डेबिट टू राम। बात समझ गए? क्लियर हो गया है नहीं हो गया? परफेक्ट है। अब देखो ऐसे ही हम लोग क्या करते हैं, एक और एंट्री लिखते हैं, number two, interest received from Rohan was wrongly credited to Rohan's account. Interest आपको मिला था रोहन से और आपने उसको गलती से क्रेडिट कर दिया रोहन को। तो इसको वीडियो को पॉज करके खुद से शुरू करो जल्दी से फटाफट। क्या एंट्री बनेगी हमारे पास? सबसे पहले correct entry, interest received from Rohan. Interest आया तो एंट्री बनती है cash debit to interest, cash account debit to interest account, सही है। सपोज सेम अमाउंट है टेन थाउजेंड। अब देखो साफ साफ लिखा हुआ it was wrongly credited. Credited का मतलब सिर्फ एक साइड में गलती है, क्रेडिट साइड में गलती है, और किसको क्रेडिट करा गया है? रोहन को। यानी ये तो ठीक है, होना था टू इंटरेस्ट, हो गया टू रोहन दस हजार। कैश सही है, यहाँ पे कैश डेबिट हुआ होगा वो ठीक है यार, सिंगल साइड में गलती है ना बस, तो यहाँ पे हमने कैश ही लिखा होगा, तो ये तो ठीक है, इसे छोड़ दो, इसे क्यों छेड़ना है। रोहन गलत क्रेडिट हुआ है, सही करने के लिए क्या करें, इसको डेबिट कर दें, तो हम करेंगे रोहन डेबिट टू क्रेडिट क्या होगा, interest. Rohan debit to interest ten thousand, ten thousand, हमारे पास ये सीधी सीधी एंट्री बन जाएगी, Rohan debit to interest. This is your second entry. इसको स्क्रीनशॉट लो फटाफट से, नोट डाउन करो फटाफट से। दो एंट्री हमारे पास ये हो जाती हैं। <clears throat> अब एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रांजैक्शन करते हैं, वो क्या है, cash received from X one thousand was credited to Y one thousand. Cash received from X one thousand was credited to Y one thousand. हमें X से कैश मिला कितना, एक हजार, क्रेडिट हो गया Y को एक हजार। तो पॉज करो और खुद से करना शुरू करो। Cash receive from X एंट्री बनती है cash account debit to X एक हजार एक हजार। It was credited, single side का एरर है, एक तरफ गलती है क्रेडिट में, हमने कर दिया टू वाई कितना एक हजार, तो ये ठीक है, इसकी जरूरत नहीं है। होना क्या था, टू एक्स हो गया टू वाई, ये गलत क्रेडिट हुआ, इसको डेबिट कर दो, तो हम इसको कर देंगे वाई डेबिट, और ये गलत, ये गलत हुआ था तो इसको तो रिवर्स कर दिया, ये as it is to X, तो एंट्री बन जाएगी आपके पास Y debit to X account. Perfect है जी, सही हो गया। तो दिस इज हाउ आपके सिंगल साइड के एरर्स होते हैं। अब इसमें सिंगल साइड में एक नया टॉपिक होता है जो आप हेडिंग डालोगे, single sided errors and the use of suspense account. गलती सिंगल साइड की होगी बेटा जी, और अब हम एक नया अकाउंट यूज करने वाले हैं जिसको हम बोलने वाले हैं suspense account. सर इसका क्या मतलब है? देखो कई बार ऐसा होगा कि हमारे पास एक ही साइड में गलती होगी, जब हम उसको ठीक करेंगे ना तो हमारे पास दूसरी साइड में लिखने के लिए कोई वैल्यू ही नहीं होगा। मतलब कि सिंगल साइड का एरर होने वाला है, उसको जब करेक्ट करोगे तो दूसरी साइड में क्या लिखोगे आप? डबल एंट्री सिस्टम फॉलो करते हो तो डेबिट और क्रेडिट दोनों जगह चाहिए। अभी तक जितने भी आपने एंट्रीज करी तो debit credit debit credit debit credit दोनों वैल्यूज मिल रही थी ना, अब आपको वैल्यू ही नहीं मिलेगी, सिंगल साइड की गलती होगी और दूसरी तरफ लिखने को ही नहीं मिलेगा। तो वहां पे क्या करेंगे हम, देखो एग्जाम्पल से समझते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये है कि कैश रिसीव्ड फ्रॉम राहुल 2000 was credited to Rahul as 1500। अब ध्यान से देखना, सबसे पहले तो कैश रिसीव्ड फ्रॉम राहुल 2000, 2000 राहुल से आया तो क्या एंट्री बनेगी? कैश रिसीव्ड फ्रॉम राहुल 2000, तो एंट्री बनेगी cash account debit to Rahul 2000 2000। Entry बन गई आपके पास cash account debit to Rahul 2000 2000, ठीक है। इट वॉज क्रेडिटेड, देखो सिंगल साइड की गलती है, क्रेडिटेड वर्ड यूज हो रहा है ना, डेबिटेड क्रेडिटेड पोस्टेड, समझ जाना सिंगल साइड की गलती है। It was credited to Rahul, Rahul को करा तो क्रेडिट ही है लेकिन मात्र 1500। इसका मतलब समझते हो? इसका मतलब कैश तो ठीक है, यानी कि जिसने भी एंट्री करी होगी उसने कैश तो सही डेबिट करा 2000 से, ये तो ठीक है, इसे तो हटा दो। राहुल को जब क्रेडिट करने की बारी आई तो राहुल सिर्फ कितना क्रेडिट हुआ, 1500। उसने कुछ ऐसी एंट्री करी होगी, देख रहे हो कितनी गलत एंट्री करी है। चलो एनीवेज, हमें तो सही करना है, हमारा काम सही करना है। It was credited to Rahul as 1500, Rahul को गलत क्रेडिट करा गया है बस। अब राहुल क्रेडिट कितना होना था, 2000। राहुल हुआ तो क्रेडिट है लेकिन मात्र 1500 हुआ है, तो क्या करूं, 500 और क्रेडिट करूं, है ना। तो हम क्या करेंगे, हम करेंगे टू राहुल 500। अब टू राहुल 500 तो कर दिया, ये तो कोई एंट्री नहीं बनी। रेक्टिफाई करना है अगर तो एंट्री तो पूरी लिखनी पड़ेगी। डेबिट में कुछ है नहीं मेरे पास लिखने के लिए, तो क्या किया जाए। अगर डेबिट में कुछ नहीं है ना बेटा, तो एक वर्ड यूज करते हैं जिसको हम बोलते हैं सस्पेंस। तो जब आप रेक्टिफाई करोगे और आपको एक साइड में कोई भी अकाउंट नजर नहीं आएगा, सिंगल साइडेड एरर्स में ही ऐसा होगा जब आपको एक साइड में अकाउंट नजर ही नहीं आएगा, तो वहां पे आप क्या वर्ड यूज करते हो, सस्पेंस। ठीक है, जैसे एक और एग्जांपल लेते हैं, वेजेस पेड रुपीज चालीस हजार was debited to wages account as चार हजार। देखो खुद करो इसको वीडियो पॉज करके। वेजेस पेड चालीस हजार, क्या एंट्री बनती है, पहले तो यही कर लो। वेजेस पेड फोर्टी थाउजेंड की क्या एंट्री बनेगी, wages account debit, wages account debit to cash account, यही एंट्री बनती है वेजेस पे करने की। फोर्टी थाउजेंड की अगर आपने वेजेस पे करी तो एंट्री बनती है wages account debit to cash account forty thousand forty thousand. यहां पे वर्ड यूज हुआ है डेबिटेड। डेबिटेड वर्ड का मतलब हो गया बच्चे एक साइड की गलती है, डेबिट साइड में गलती है तो वेजेस में गलती है, कैश ठीक है तो इसे तो हटा दो, ये तो ठीक है। हमने क्या करा, वेजेस को डेबिट करा, वेजेस अकाउंट डेबिट, लेकिन मात्र चार हजार रुपए से एक जीरो लगाना भूल गए। होना कितना था वेजेस डेबिट, चालीस हजार। वेजेस डेबिट तो हुआ है लेकिन कितना हुआ है, मात्र चार हजार, तो होना था फोर्टी, हुआ सिर्फ फोर। तो कितना और करूं मैं, थर्टी सिक्स थाउजेंड और करूं, तो हम करेंगे wages account debit thirty six thousand. Credit में लिखने के लिए कुछ है ही नहीं मेरे पास, तो क्रेडिट में अगर कुछ नहीं है तो क्या वर्ड यूज करेंगे, टू suspense account thirty six thousand. लो जी स्क्रीनशॉट लो जल्दी से, डन हो गया, सही है। चलो नेक्स्ट क्या होता है, अगली transaction credit sale टू राहुल सात हजार, पोस्टेड, पोस्टेड वर्ड भी तीसरा है, टू करण एज रुपीज पांच हजार। अब देखो गलतियां कितनी सारी हैं इसके अंदर। क्रेडिट सेल करा किसको, राहुल को। हमेशा की तरह आप यहीं तक पढ़ो। क्रेडिट सेल टू राहुल सात हजार, तो क्या एंट्री करोगे आप? आप एंट्री करोगे राहुल डेबिट टू सेल्स, ये सही एंट्री है। Seven thousand, seven thousand, Rahul debit to sale seven thousand, seven thousand, सीधी सीधी एंट्री होती है। आपने गलत पोस्ट कर दिया, पोस्टेड का मतलब सिंगल साइड की गलती है। कहां पोस्ट करा? राहुल की जगह करण में। अब थोड़ा सा आपको वहां कॉमन सेंस लगानी होगी कि भाई पोस्टेड है सिंगल साइड तो सेल की जगह करण तो नहीं लिखेगा, नाम की गलती है तो नाम में ही गलत हुआ होगा। ये थोड़ा सा कॉमन सेंस खुद लगानी है, सब कुछ तो क्वेश्चन भी नहीं बताएगा, है ना। तो आपने राहुल की जगह किसका नाम लिखा है? करण का लिखा है, तो ये तो ठीक है क्योंकि पोस्टेड वर्ड यूज हुआ है, पोस्टेड मतलब सिंगल साइड की गलती, एक ही तरफ गलती है। तो यार राहुल की जगह क्या लिखा गया है? करण लिखा गया है। तो आपने लिखा है करण डेबिट और वो भी पांच हजार। अगर राहुल की जगह करण लिखता, अमाउंट तो सही लिखता, तो अभी क्या होगा देखो, अभी करण डेबिट हुआ हुआ है तो इसको सही करने के लिए क्या करना पड़ेगा? क्रेडिट करना पड़ेगा। तो इस करण को तो करना पड़ेगा क्रेडिट टू करण पांच हजार। चलो ये तो हो गया। अब राहुल सही डेबिट होना था, उसको सही से डेबिट भी करो। राहुल डेबिट सात हजार, देखो एंट्री अभी मैच नहीं हो रही। Rahul debit seven thousand to Karan five thousand, अभी भी दो हजार का डिफरेंस आ रहा है, तो टू थाउजेंड का डिफरेंस इधर लिखेंगे हम किस नाम से? टू suspense account, जिसका कोई नहीं उसका सस्पेंस, समझे? इस तरीके से हम एंट्री करके चलते हैं। ओके, एक आप खुद ट्राई करो, चलो खुद से ट्राई करो। Credit purchases, credit purchases from X पच्चीस हजार पोस्टेड टू वाई एज पांच हजार। चलो वीडियो पॉज करो और खुद से करना शुरू करो, जल्दी से करना शुरू करो। Credit purchases from X, X से सामान खरीदा तो एंट्री बनेगी purchases account debit to X पच्चीस हजार रुपए। देखो ये एंट्री बनती है। अब क्या लिखा था? क्रेडिट परचेज फ्रॉम एक्स पच्चीस हजार, पोस्टेड टू वाई। सिंपल सी बात है, पोस्टेड वर्ड यूज हुआ है तो एक तरफ गलती है। आपने वाई में पोस्ट करा, यानी ये परचेजेस ठीक है, आपने करा टू वाई, वो भी कितना? पांच हजार, सही है। होना था टू एक्स पच्चीस, हो गया टू वाई पांच हजार, तो ये गलत क्रेडिट हुआ है पांच हजार। तो सही करने के लिए क्या करोगे? इसको डेबिट करोगे, तो मैं बोलूंगा वाई डेबिट पांच हजार, ये खत्म।
एक्स सही से क्रेडिट होना था तो इसको सही से क्रेडिट करो, टू एक्स पच्चीस हजार। अब डिफरेंस आ रहा है डेबिट में, कितने का डिफरेंस आ रहा है? बीस हजार रुपए का। तो हम यहां पे लिखेंगे बीस हजार डेबिट, किस नाम से? सस्पेंस, suspense account debit बीस हजार, वाई डेबिट पांच हजार, टू एक्स पच्चीस हजार, ये एंट्री बन जाएगी आपकी। ठीक है जी, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, बढ़िया क्वेश्चन है, ध्यान से करना है आपको। ठीक हो गया जी, सॉर्टेड। चलो नेक्स्ट करते हैं। अगला ट्रांजैक्शन क्या होने वाला है? क्रेडिट सेल्स टू गोपाल दस हजार, रिकॉर्डेड इन परचेज बुक। देखो credit sale to Gopal ten thousand recorded in purchase book. हमने उधार में माल बेचा है, पहले इसी की एंट्री कर लो। क्रेडिट सेल टू गोपाल दस हजार, तो एंट्री बनेगी Gopal debit to sales, Gopal debit to sales दस हजार दस हजार। इट वॉज रिकॉर्डेड, ना डेबिटेड है ना क्रेडिटेड है ना पोस्टेड है, यानी दोनों तरफ की गलती है। इन परचेज बुक, तो हमने क्या करा, हमने करा purchases account debit to Gopal दस हजार। ये एंट्री मैंने इसलिए कराई सो that आपको रियलाइज हो जाए कि कहाँ पे सिंगल साइड पहचानना है, कहाँ पे टू साइड पहचानना है। ठीक है, अब ये गलत entry as it is reverse कर दो, ये सीधी हो जाएगी। रिवर्स करेंगे तो Gopal debit, Gopal debit to purchases ten thousand और गोपाल में भी टेन थाउजेंड। ये एज इट इज, फिर से गोपाल डेबिट टू सेल, तो दो बार गोपाल डेबिट करने से अच्छा एक साथ लिख दूं, दस और दस बीस हजार और टू सेल्स दस हजार, तो आपके पास ये एंट्री बन जाएगी Gopal debit to purchases and to sales. ठीक हो गया, आई होप आपको समझ में आ रहा होगा रेक्टिफिकेशन बहुत अच्छे से। इसको नोट डाउन करो, दो तीन ट्रांजैक्शंस और अच्छी अच्छी करते हैं। अब आगे चलते हैं, कुछ और एंट्रीज देखते हैं। क्या एंट्री है जरा ध्यान से देखेंगे। Payment of rupees 500 to Mohan and 600 to Sohan was made. हमने एक 500 की पेमेंट मोहन को करी है, 600 की पेमेंट सोहन को करी है, तो क्या एंट्री बनती है? Mohan debit, Sohan debit to cash, 500, 600, 1100। Mohan debit 500, Sohan debit 600 to cash 1100, ये हमने एंट्री पास कर दी। ठीक है, but Mohan was debited by 600। अब देखो डेबिटेड वर्ड यूज हो रहा है, इसका मतलब सिंगल साइड का एरर है, यानी कि मोहन डेबिट हो गया कितने से? 600 से। सोहन वाज डेबिटेड बाय 500, सोहन डेबिट हुआ 500 से। इसका मतलब अब देखो दोनों जगह डेबिटेड वर्ड यूज हुआ है तो क्रेडिट तो सही है, वैसे भी अगर हम लिखें तो 600 500 1100 ही आएगा, ये बिल्कुल ठीक है। चलो वन ऑन वन सही करते हैं। मोहन को डेबिट कितना करना था 500, हमने कर दिया 600, तो भाई साहब जो मोहन है वो 100 एक्स्ट्रा डेबिट हुआ है, तो क्रेडिट करेंगे। सीखा है आप लोगों ने, कभी भी ज्यादा हो जाए तो रिवर्स कर दो। अब सोहन की बात करते हैं। सोहन होना था 600, हुआ सिर्फ 500। होना कितना था 600, हुआ सिर्फ 500, तो 100 और होगा, तो हम लिखेंगे सोहन डेबिट 100 टू मोहन। ये एंट्री बनेगी Sohan to Mohan. I hope आपको सारी एंट्रीज क्लियर हो रही होंगी और रेक्टिफिकेशन पूरा समझ में आ रहा होगा। चलो नेक्स्ट क्या है हमारे पास, sum of rupees 800 written off as depreciation. 800 रुपए का डेप लगाया आपने, was not posted to dep. पहले तो 800 का जो डेप लगाया उसकी क्या एंट्री होती है, depreciation account debit to asset account, depreciation account debit to asset account 800 800। तो एंट्री बनी dep account debit to asset account 800 800। It was not posted, एक तरफ की गलती है, है ना भाई, पोस्टेड वर्ड आ गया सिंगल साइड के, it was not posted to dep, तो ये तो ठीक है, आपने डेप में नहीं लिखा, यानी आपने बस टू एसेट लिखा है, तो आपने बस ऐसा करा है, डेबिट में कुछ नहीं लिखा, तो ये तो ठीक है यार, एसेट लिखना था एसेट लिख भी दिया। तो गलती कहाँ हुई है कि डेप में नहीं लिखा गया, तो लिख दो यार, डेप में नहीं लिखा गया तो लिखो। तो हम लिखेंगे डेप अकाउंट डेबिट 800। क्रेडिट में लिखने के लिए मुझे कुछ नजर नहीं आ रहा, और जब किसी का कोई नहीं तो उसका कौन, सस्पेंस। ठीक हो गया, depreciation account debit to suspense account. बस याद रखना जब भी मैच नहीं हो रहा, यानी जिसका कोई नहीं उसका सस्पेंस। नेक्स्ट और लास्ट, वेजेस पेड 3720। आपने वेजेस पे करी है 3720, यानी एंट्री हुई है wages account debit to cash 3720 3720। It was recorded. Recorded का मतलब जानते हो? रिकॉर्डेड का मतलब दोनों साइड में गलती है। इन कैश बुक हमने क्या करा, wages debit to cash 3270 3270। लो जी, होना था 3720, हुआ कितना? होना था 3720, हुआ 3270, 450 रुपए का डिफरेंस है। चलो, वेजेस डेबिट होना था 3720, डेबिट तो हुआ लेकिन कम हुआ, तो बाकी डेबिट करो, वेजेस डेबिट 450, क्रेडिट कैश होना था 3720, कम हुआ तो ये भी कर दो, टू कैश अकाउंट 450।
लो जी गाइस, तो इस तरीके से हमारे पास रेक्टिफिकेशन की एंट्रीज होती हैं। आई रियली होप आपको रेक्टिफिकेशन बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। और अभी एक क्लास और लगाएंगे, चिंता मत करो, कल तुम्हें इस चैप्टर के सबसे टिपिकल क्वेश्चंस कराने वाला हूं। हमने तीन दिन रेक्टिफिकेशन को दिए थे, तीनों दिन हम शानदार तरीके से पढ़ रहे हैं और उम्मीद है मुझे कि तुम लोग बिजनेस स्टडीज भी साथ साथ तैयार करके चल रहे होगे। इंटरनेशनल बिजनेस सुबह ही आ गया था नौ बजे, देख लिया या नहीं देख लिया? तो करते चलो, ट्वेंटी डेज फॉलो करो और इलेवेंथ में धूम मचा दो। तो मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अच्छे से पढ़ते रहो। All the best everyone and I am gonna see you all super soon. Take care, bye bye.